हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैंने supreme court के लेटेस्ट judgement पर video बनाई थी। सबसे पहले आप सबका शुक्रिया कि आप video को पसंद कर रहे हैं और सब्सक्राइब, लाइक एंड कमेंट कर रहे हैं। अगर आपने मेरी वो video नहीं देखी है तो आप उस video को देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। फ्रेंड्स, इस केस के बाद कोर्ट ये देखेगी कि क्या वाइफ शादी से पहले नौकरी करती थी, because अगर वह पहले नौकरी करती थी तो it's means वो कैपेबल है और वह अब भी नौकरी कर सकती। दूसरा, कोर्ट देखेगी कि क्या वह अपना गुजारा चलाने में सक्षम है, और अगर वह अपना गुजारा चलाने में सक्षम है, कैपेबल है, तो हस्बैंड को मेंटेनेंस नहीं देना पड़ेगा। फ्रेंड्स, मैंने अपनी इस video में बताया था कि इंटरिम मेंटेनेंस ना देने पर हस्बैंड की इमीडिएट गिरफ्तारी नहीं होगी। तो आप सबने मुझे कमेंट्स किए कि आ, क्या सच में गिरफ्तारी नहीं होगी और मेंटेनेंस ना देने पर अरेस्ट नहीं हो तो कौन सा रूल अगेंस्ट है। एक और कमेंट आया है कि if you don't give interim maintenance how court will react, और you can say what is in the hand of court regarding enforcement of of his order. So आज मैं इस video में execution of orders of maintenance को ही डिस्कस करूंगी कि ऑर्डर ऑफ मेंटेनेंस का निष्पादन कैसे होता है, Execution कैसे होता है, उसका enforcement कैसे होता है। I hope इस video के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, बट फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और मैं ऐसे ही video बनाकर आप लोगों की queries को डिस्कस करूंगी जिससे आपको सही और अच्छे से समझ आ जाए और कोई डाउट ना रहे। ऑर्डर ऑफ मेंटेनेंस का Execution कैसे होगा, उसका निष्पादन कैसे होगा, उसके लिए हम judgement का पेज नंबर 56 देखते हैं। पेज नंबर 56 पर ई देखिए, enforcement execution of order of maintenance, यानी कि ऑर्डर ऑफ मेंटेनेंस जो होगा वो कैसे लागू होगा। For enforcement execution of orders of maintenance, it is directed that an order or decree of maintenance may be enforced under section 28A of Hindu Marriage Act 1956, section 26 of the DV Act and section 128 of CRPC as may be applicable. Because जो वाइफ है वो मेंटेनेंस के लिए जो आवेदन करती है वो डीवी एक्ट के अंतर्गत भी करती है और कर सकती है और Hindu Marriage Act and CrPC also. So जिस एक्ट के भी अंतर्गत मेंटेनेंस का ऑर्डर पास होता है उसी के अकॉर्डिंग एप्लीकेबल होगा ये। So the order of maintenance may be enforced as a money decree of civil court as per the provision of the CPC, more particularly section 51, 55, 58, 60 read with order 21.
सो जो मेंटेनेंस का इन्फोर्समेंट होगा वो सीपीसी के प्रोविज़न के अकॉर्डिंग होगा। जैसे सिविल कोर्ट में मनी डिक्री इन्फोर्स होती है, सेम वैसे ही मेंटेनेंस की डिक्री भी इन्फोर्स्ड होगी सेक्शन 51, 55, 58, 60 रेड विद ऑर्डर 21 के अकॉर्डिंग। इन सेक्शंस को हम एक बार शॉर्ट में देख लेते हैं। Section 51 powers of court to enforce execution. Section 51 में Execution को इन्फोर्स के लिए, लागू करने के लिए जो कोर्ट्स की पावर है वो बताई गई हैं। इसमें बताया गया है कि subject to such conditions and limitations as may be prescribed, the court may on the application of the decree holder order execution of the decree. ऐसी कंडीशंस, शर्तों एंड लिमिटेशंस, परिसीमाओं के रह के अधीन रहते हुए न्यायालय जो है वो डिक्री होल्डर या डिक्रीदार जिसके फेवर में डिक्री आई है उसके आवेदन पर आदेश दे सकेगा कि जो डिक्री का Execution है, निष्पादन है, वो किया जाए। Number A is decreed property की डिलीवरी द्वारा। नंबर बी इज़ अटैचमेंट, कुर्की एंड सेल द्वारा। अगर Judgement डेप्टर प्रॉपर्टी की डिलीवरी नहीं करता है तो हम उस प्रॉपर्टी को कुर्क करा सकते हैं और उसके बाद प्रॉपर्टी को सेल कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी बिना कुर्क किए भी सेल कराया जा सकता है। Number C is by arrest and detention, गिरफ्तारी एवं कारागार में निरोध द्वारा। यहाँ पर सीधा नॉन बेलेबल वारंट नहीं निकाला जाएगा कि डायरेक्ट नॉन बेलेबल वारंट निकल गया। यहाँ पर कोर्ट उसको पहले कारण बताओ नोटिस भेजेगा और उसको कोर्ट के सामने हाजिर होकर कारण बताने को कहेगा। और अगर वह न्यायालय को सेटिस्फाई कर लेता है, कोर्ट को सेटिस्फाई कर लेता है अपनी बातों से कि उसके पास पैसे नहीं हैं या वो पैसे ना देने का जो भी कारण कोर्ट को बताए, उससे कोर्ट को सेटिस्फाई कर लेता है अपनी बातों से, तो कोर्ट Execution की जो एप्लीकेशन लगाई है तो उसको रिजेक्ट कर सकता है। लेकिन अगर वो कोर्ट को सेटिस्फाई नहीं कर पाता है अपनी बातों से तो कोर्ट उसको आदेश दे सकता है कि गिरफ्तार करके इसको डिटेन किया जाए। लेकिन अगर वह कारण बताओ नोटिस मिलने के बाद भी कोर्ट के सामने हाजिर नहीं होता है तो ऐसी सिचुएशन में वारंट निकाला जा सकता है। अगर कभी भी इसमें अरेस्ट और डिटेंशन का मामला होगा तो डिक्री होल्डर इसके लिए एफिडेविट लगाएगा और एफिडेविट में ग्राउंड्स लिखेगा कि किस ग्राउंड्स पर उसको अरेस्ट किया जाए। अदरवाइज सीधा नॉन बेलेबल वारंट निकाल के गिरफ्तारी नहीं की जा सकेगी। बट सेक्शन 58 में जो लिमिटेशन पीरियड बताया गया है उससे ज़्यादा नहीं रखा जा सकता। नंबर डी इज़ रिसीवर को नियुक्त करके भी कराया जा सकता है। एंड नंबर ई इज़ अन्य कोई तरीका जिससे डिक्री एग्जीक्यूट की जा सके तो उस तरीके से भी डिक्री को एग्जीक्यूट कराया जा सकता है।
And section 55, section 55 में अरेस्ट एंड डिटेंशन को बताया गया है। Judgement डेप्टर जो है डिक्री निर्णीत ऋणी वो डिक्री के निष्पादन में Execution के लिए किसी भी समय और किसी भी दिन गिरफ्तार किया जा सकेगा और जल्दी से जल्दी उसको न्यायालय के समक्ष लाया जाएगा। सेक्शन 58, सेक्शन 58 में डिटेंशन एंड रिलीज, निरोध और छोड़ा जाना को बताया गया है। एंड सेक्शन 60, सेक्शन 60 में बताया गया है कि कौन सी प्रॉपर्टी डिक्री के निष्पादन में Execution ऑफ डिक्री के लिए कुर्क की जा सकेगी, अटैचमेंट की जा सकेगी, उसके बारे में 60 में बताया गया है। और ऑर्डर 21, ऑर्डर 21 में भी Execution of decrees and orders के ही रूल्स बताए गए हैं। सो फ्रेंड्स, इसके बाद आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे कि इमीडिएट गिरफ्तारी नहीं होगी, पहले आपको कारण बताओ नोटिस जाएगा और आप कोर्ट को आके सेटिस्फाई करेंगे कि किस वजह से आप मेंटेनेंस नहीं दे पा रहे हैं, अपनी प्रॉब्लम कोर्ट को बताएंगे। और अगर कोर्ट सेटिस्फाई हो जाता है तो जो आपकी वाइफ की साइड से एप्लीकेशन लगाई गई है गिरफ्तारी की, वो डिसमिस की जा सकती है, खारिज की जा सकती है। लेकिन अगर आप नोटिस मिलने के बाद भी कोर्ट के सामने हाजिर नहीं होते हैं तो आपकी गिरफ्तारी की जा सकती है। फ्रेंड्स, और भी कमेंट्स मुझे बहुत सारे आए हैं, लेकिन ये video बहुत ज़्यादा लेंथी हो गई है, इसलिए मैं एक दूसरी video में आप सबकी queries को उसमें डिस्कस करूँ। Thanks for watching this video.